हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Guldasta में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम देखेंगे paanch phoran और garam masala पाउडर कैसे घर में ही तैयार करें। ये दोनों मसाले हमारे Mithila के खाने में बहुत ही ज़्यादा प्रयोग किया जाता है और यही कारण है कि हमारे Mithila में जो सब्जियां हैं बनती हैं उसका रंग और स्वाद बहुत ही अलग होता है। तो इसमें इन दोनों मसालों का बहुत ही ज़्यादा रोल रहता है। तो आइए देखते हैं कि ये इसको हम कैसे आसानी से तैयार करते हैं। तो आइए अब सबसे पहले हम paanch phoran तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हमें लेना है साबुत jeera. ये मैं दो चम्मच ली हूँ, माप आप कोई सा भी ले सकते हैं, कम या ज़्यादा अपने हिसाब से। इसके बाद हम हमें लेना है दो चम्मच ajwain. इन सभी की मात्रा, जितनी भी masala हम लें, वो जो भी माप रखें, मात्रा सभी की बराबर ही रखनी है। इसके बाद हमें लेना है saunf, ये भी इतनी ही दो चम्मच ही हमें लेना है। अब हम लेंगे मेथी और दो चम्मच kalaunji या mangraila. अब हम इन सभी मसाले को अच्छी तरह से मिला लेना है हमें और इसे धूप में तीन से चार घंटे के लिए रख देना है। फिर इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए हमें छोड़ देना है। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे एक एयर टाइट डब्बे में बंद करके हमें रख लेना है और जितनी मात्रा में हमें ज़रूरत हो हम उतना ही निकालेंगे। ये आप अधिक मात्रा में भी बना कर रख सकते हैं और ये कई कई महीनों तक इसी तरह से आप प्रिजर्व करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। हो सके तो कभी कभी थोड़ा इसे धूप दिखला दिया करें। तो आइए इसे अब हम धूप में रख दें तीन से चार घंटे के लिए। हमने इसे तीन से चार घंटे के लिए तेज़ धूप में रख दिया था। उसके बाद इसे अब छांव में रखकर ठंडा कर लिया है। अब हमें इसे एक एयर टाइट डब्बे में भरकर रख लेना है। हमारा paanch phoran अब प्रयोग करने के लिए तैयार है। तो आप भी इसे बनाएं और अपने किचन में इसे शामिल करें। तो आइए अब हम garam masala पाउडर कैसे तैयार करते हैं ये देख लें। इसके लिए हमें चाहिए chhoti elaichi पच्चीस ग्राम, badi elaichi पच्चीस ग्राम, javitri पच्चीस ग्राम, Kaali Mirch पच्चीस ग्राम, शाह jeera पच्चीस ग्राम, Laung पच्चीस ग्राम और Jayphal एक, Dalchini पच्चीस ग्राम और Sonth. इन सभी मसालों की मात्रा हमें बराबर ही रखनी है। सिर्फ Jayphal हमें सिर्फ एक साबुत लेना है।
और अगर ये आप अधिक मात्रा में बनाना चाहते हैं तो बनाकर रख सकते हैं, लेकिन मात्रा जितना भी हो वो सभी बराबर हो। सिर्फ जायफल आपको, अगर आप पचास ग्राम लेते हैं तो जायफल दो कर दीजिए। अगर सारे मसाले आप सौ सौ ग्राम लेते हैं तो इसी तरह से जायफल को आप तीन और चार इस तरह से बढ़ाते जाइए, लेकिन जायफल वजन से नहीं, सिर्फ एक दो इस तरह के काउंटिंग में रहे। अब हमें इन सभी मसालों को एक बड़े बर्तन में इकट्ठा कर लेना है और इन सभी को तीन से चार घंटे के लिए हम तेज़ धूप में सूखने के लिए रख देंगे। ये जब अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो इसका पाउडर जब हम बनाएंगे वो काफ़ी बारीक पाउडर होगा, क्योंकि हमें garam masala का पाउडर काफ़ी बारीक पीसना है। तो आइए अब इन सभी को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लें और इसे तीन से चार घंटे के लिए हमें तेज़ धूप में रख देना है। ये देखिए हमारा चार घंटा करीब हो गया है और ये हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। तो अब अब हमें इसे पीसने से पहले इसमें जो जायफल है और Sonth और दालचीनी, इन तीन चीज़ों को हल्का सा कूट करके थोड़ा बारीक कर लेना है। तो इस तरह से जायफल को हम कूट लेंगे और छोटे से टुकड़े इसके कर लेने हैं, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो ये देखिए ये हमारा कूट चुका है। इसी तरह से यहाँ फिर Sonth को भी हमें कूट लेना है और उसको थोड़ा सा बारीक कर लेना है, ताकि पीसते समय हमारा कोई मिक्सी भी ख़राब होने का, उसका जार भी ख़राब होने का कोई टेंशन ना रहे। तो इसको हल्का सा आप कूट ले, क्योंकि ये काफ़ी सख्त होता है। तो इस तरह से कूट करके छोटे छोटे टुकड़े कर दें आप Sonth के। दालचीनी को कूट लेंगे, इसके भी या तो आप छोटे छोटे टुकड़े अगर टूट जाता है तो तोड़कर हाथों से डालें, नहीं तो हल्का सा इसे कूट दें। कूट करके इसके टुकड़े कर लें और ये देखिए इसी तरह से आपको हल्का सा कूट लेना है। अब हमें सभी मसाले को इकट्ठा करके पीस लेना है। इसका पीस करके हमें बारीक पाउडर बना लेना है। ये देखिए हमारा masala पीस चुका है और बिल्कुल ही ये बारीक हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, ये हल्का सा अभी गर्म है तो इसे अभी हम डब्बे में नहीं रखेंगे। इसे थोड़ी देर के लिए इसी तरह ढक्कन लगाकर हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और अब ये हमारा ठंडा हो चुका है तो इसे किसी भी एयर टाइट डब्बे में हम बंद करके रख लेंगे। ये काफ़ी दिनों तक चलता है और ये ख़राब नहीं होता कभी। आप इसे अधिक मात्रा में भी बना करके रख सकते हैं, चूँकि घर का बना हुआ पूरा शुद्ध है तो इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है और स्वाद बहुत ज़्यादा किसी भी सब्जी में आप डालेंगे तो बहुत अच्छा आता है और कलर भी बहुत अच्छा बनता है। खासकर हमारे Mithila के सब्जियों का जो स्वाद, कलर और फ्लेवर रहता है उसमें इन दो मसालों का बहुत बड़ा हाथ रहता है, paanch phoran और गरम मसाले का। तो आप भी इसी तरह से बना करके जितनी भी मात्रा में आप रखना चाहें रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आज के ये दोनों मसाले आपको ज़रूर पसंद आएगा और आप इसे बनाकर ज़रूर अपने किचन में शामिल करेंगे। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे आप like कर दीजिए, चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि नया कोई भी वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, thank you.